गूड मानिंग, और आजना मौसम बहुत ही दिखा है देखो बारीज होने वाला है, आज मौसम कल दिखा रहा था न कि ही साथ बैससा कर देखाना में अभी तक बारिज ना सूबह, साथ बजैसे बारीज होने शाथ इस सुझ कि लाय थे लेकिन अवे भी बारीज होगा में दो दो स्वेटर पहना जैकेट मेरा गंदा हुए असको दोना है और मादक भी एक अंदर दो स्वेटर पहना है और देखो यह वाला टोपी पहना है बंदर वाला टोपी और इसले ठंड भी निलेगा मादक को और देखो कितना मस्त मॉसम भुरा है तो बड़िया मॉसम वुर ना ऐसा लग रहे गर्मी का बारिस का सीजन आ गया और गर्मी का सीजन ऐसा लग रहे लेकिना ठंड है ठंड में बारिस वार इसा अच्छा नहीं लगता यह देखो गाइज यह हमारा यह पीछे और यह जो पि लगया है है तो यह अच्छे सब्झ काते हैं देखो आप यह सांच और में पानी जाता है और अर्वी सब्छक्राइब करद जाता है मैं करें जैसे कि आसे बदानाइन टीजिो के dalby के जिया कि इनकीत व्हकुत्व powerful है उनल का पानी सब सिर्जय मतलब खेट में आता है तो हमारा विल ऐसी पानी खेट में आता है ठीक है खेप से जाता पानी यह और ज्यासे खेट मेंCal देना यह है इसलिए हम थोड़ा ज़्यादा पानी सलाते हैं वेस्ट नहीं करते आप मान लो कि हमें और भी खेत में पानी तो देना ही होता है हम अलग से दो काम हो जाता है ठीक है और कोई रिजन नहीं है बहुत लोग बोलते हो कि पानी वेश करते हैं इसा कुछ नहीं है एक्जैंपल के तौर पर मैंने आपको दिखा दिया कि देखो यह लोग भी अपना पानी यूज करते हैं यह नाला है नाले से सीधा यह देखो सब किचन का पानी आ रहा है ठीक है अब इनको यह वाले अर्वी में तो देना ही है ठीक है एक दो दिन बाद तो देना ही होता है कि अर्वी में पानी काफी चाहिए होता है यह तो सब को पता है अर्वी हो गया फिर देखो खेत हो गया इन सब में पानी कहांस देंगे इसी से तो देते ह चलते अंदर मेरा हाथ भी दर्दोन लग गया एक हाथ में बहुत टाइंसे बैठा ही अगर अभी दोद्वाला आएगा तो चाइवाई पियेंगे नास्ता करेंगे और फिर क्या करेंगे हमेरे पास तो भी काम नहीं है ना मेरे पास काम है आध सुभे मैं मैं थोड़ा लेट अपना काम करने पाया मैं तो चल्ड़ नास्ता करके इसको मादक को इसके मामी के वाद देखें अपना काम करें चले अब कुछ के गाड़ी में बिठाते हैं लेकिन इसका नहीं चूटा नहीं तो गाइस आज ना में धोने वादे हैं कपड़े और बाहर का जो मौसम है ना वो भी बहुत गंदा है मतलब हवा चल रहा है प्लस ठंडा है प्लस बारिज भी है मतलब समझ लो आज का जो तिन है ना बहुत बेकार जाएगा बहुत ही जादा और लाइट एक पर जा रहा एक पर आ रहा है लेकिन मेरा मशीन बन नहीं हो रहा है क्योंकि ना इन्वीटर ह जैसे ना थोड़ा से चल रहा है मशीन, तो मैं बन नी कर रही हूँ, मैं सोची रही हूँ कि एक बार में ही मशीन को गुमा देती हूँ इन olvator में, जब बन क्यों करूं, जब लाइट आए गा तर्मोमोटर चला कि अदो दूंगी, तो एक दो वेज मैंने ही इन विटर से ही च मतलब हो रहा है ठीक था की बारिश हो रहा है अभी ठंड में उतना हेवी वारिश तो होगा नहीं तो वैदर बहुत खराब है आज का तो यहीं पर मैंना सुखा दे रही हूं और ज्यादा कपड़े है नहीं मैं बस दोई बैज कपड़े दोए मैंने तो इनको ही मैं इधर ही सुखा दूँगी ही भी सूख जाएंगे अगर नहीं सुखेंगे तो कल पक्का धूप निकलेगा क्योंकि हम लोगों ने फोन में ही बैदर चेक कर लिया था किल बारिश होगा की नहीं तो नहीं होगा कल कल अच्छा धूप निकलेगा तो अगर नहीं सुखा तो मैं कल दोप में डाल दूंगे न कपड़ों को लेके और दीदी उधर काम कर रही है अपना मैं फटाफट मशिन चला देरी हूँ क्योंकि दीदी को इधर पोछा लगाना है ना इस रोम में अर देखो अभी थोड़ी दिर के बाद ना मैं यह मंदीर के सामने भी कपड़े सुखाने वाली हूँ क्योंकि काफी सारे कपड़े हैं और एक जगा सुखांगे भी होगा नी आ यह जो चेयर है ना इसको हम चेंज करने वाले हैं यह जो है यह जूखतुla है काफी आइचा चेयर है कहतार हुए चलिए प्रेप करसी के चितना दो फूटा फूटा-फूटा कुरसी दो और 100 रुपे दो और एक नया कुर्सी ले लो तो हम लोग ना सोच रहे कि वही ले लेंगे तो देखो अभी कितना महहँगा देखो कितना सस्ता लेना पड़ रहा है हमें तो देखते हैं आज आए थे भया लेकिन मैं थीनी घर में मैं थी नहीं या फिर सोई थी मेरे हजबे ने बोला नहीं मुझे तेकिने चियर मुझे बहुत जल्दी हटाना है क्योंकि देखो कोई महमान आता है फिर ये टूटे वाले चियर में बैठने का देने का मने नहीं होता है बहुत लगता है की या गिर ना जाए कोई तो मुझे चियर नहीं बहुत जल्दी फिकना है अगर मिल जाए तो मैं जरूर भी अलो को रुखवा के मैं वही वाला चियर लूँगी बुरा इतना है इतना लगता है की चार सो पान सो का चियर है और हम बताओ रद्धी में बेच रहे हैं आप लोगों ने तो एक आबद जरूर सुनी थी कि मुसीबत में भी घड़े को बाब बनाना पड़ता है तो मेरा भी भई सीन है अभी इसको बेच के मुझे भई सस्ता सा एक चेयर लेना पड़ेगा अभी कोई option नहीं है मेरे पास ये मैं अगर भंगार वाले को बेचूंगी तो वो मुझे 10-5 रुपे देंगे और अगर मैं कुर्सी वाले भाया को बेचूंगी तो 100 रुपे देखे कम से गया में एक नया चेयर तो आजाएगा तो देखते हैं यही करना पड़ेगा ही उपाय है हमारे पास और इधर भी देखो मैंने ना तार मनलब रस्ती बांदा था मैंने अपने हस्बिन को बोला कि देखो अभी ना सामने बारिश आने वाला है तो मुझे कपड़े टांगने के लिए जगा चाहिए और यहां देखो यह सारे कपड़े मैंने ही मंदिर के सामने टांग दिया है मेरे आखों के सामने अगर रहेंगे ना तो सही रहेगा मुझे काफ़ी डर लगता है कि माधब के कबड़े इदर उदर गुम तो नहीं गये कहीं रह तो नहीं गया क्योंकि रात भर अगर एक खईपे अगर बाहर कहीं रहेगा ना तो फिर दिक्कत हो जाता है बच्चों को तो इसलिए मैं बहुत कियर फून में अंदर लेके आती हूँ हर कहीं चेक करके